Yes sir.
ठीक है, चलो। तो अप्रैल वाला जो एग्जाम है CS1 का, देखो CS1 में क्या है ना, मैं आपको थोड़ा बेसिक चीज बता देता हूँ चालू करने से पहले। अभी जैसे क्या है, अप्रैल वाला जब हम लोग करेंगे तो हम लोग को एक हल्का आइडिया लगेगा कि कैसा एग्जाम में पैटर्न वगैरह सब कुछ आ रहा है। CS1 में जो मेरा जो एक्सपेक्टेशन है, मतलब लास्ट आप देखेंगे ना, लास्ट पहले पेपर बहुत सिमिलर टाइप का आता था और बहुत सेम होता था, मतलब जैसे उसमें बहुत ज़्यादा एग्जॉटिकनेस नहीं था, मतलब प्लेन वनीला टाइप के एग्जाम्स होते थे। अभी क्या हो गया ना, लास्ट छह सात टर्म से आप देखेंगे कुछ कुछ टॉपिक्स है, जैसे आपका कोरिलेशन रिग्रेशन हो गया और जीएलएम हो गया, ठीक है। तो कोरिलेशन रिग्रेशन, जीएलएम, ये सब टॉपिक से क्या हो गया है, अच्छा खासा क्वेश्चंस आने लगा है। तो ये जो है आपका, आपको स्ट्रेस ज्यादा करके देना है कोरिलेशन रिग्रेशन, उसके बाद में आपको जीएलएम जो मैंने आपकी बार लाइव कराया है, ठीक है। तो ये वाला जो दो टॉपिक्स है, ये अभी जैसे रात में हम लोग का क्लास हो रहा है जो सिद्धार्थ सर ले रहे हैं, ठीक है, ये 9 पीएम वाला क्लास सबको करना बहुत इंपॉर्टेंट है। ये डेली एक से दो घंटे का क्लास हो रहा है, तो ये वाला क्लास जब तक तुम लोग नहीं करेगा ना, तुम लोग का रिवीजन वो बैठेगा नहीं। एक्चुअल एग्जाम कोई अपना पहला एग्जाम दे रहा होगा, अगर CS1 में है तो पहला दे रहा होगा, फिर दूसरा दे रहा होगा, राइट। तो इसमें ना फ्लो का बहुत महत्व होता है एग्जाम से पहले। मतलब अभी क्या है, हम लोग जो चीज़ को ऑलरेडी कर चुके हैं, फॉर एग्जाम्पल हम लोग कोई चीज़ को एक बार कर चुके हैं, दो बार कर चुके हैं, तो हम लोग को उसको रिवीजन में लाना बहुत जरूरी है। हम लोग को उसको बार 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 रिवीजन में लाना बहुत जरूरी है। जितना बार हम लोग उसको रिवीजन में लाएंगे ना, हम लोग एग्जाम में उतना फ्लुएंटली कर पाएंगे। और हम लोग का पैटर्न हम लोग सबको पता है कि हम लोग को टाइपिंग में करना है, तो टाइपिंग में भी सिद्धार्थ सर हेल्प करेंगे। जैसे उनका जो क्लास हो रहा है संग संग टाइपिंग में जब करोगे तो वो फ्लो का बात होता है। It's basically sixty percent your preparation matters and forty percent your flow matters, कि आप एग्जाम से पहले कितने एक्टिव होके कर रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल अभी नीरज चोपड़ा का इंटरव्यू में वो क्या बोला, वो बोला कि हम लोग ऐसा नहीं है खाली जाते हैं और एक थ्रो करके आ जाते हैं, हम लोग दो ढाई घंटा पहले से कुछ ना कुछ करते हैं, हम लोग या तो जंपिंग करते हैं या फिर रनिंग करते हैं। तो समझ रहे हो, तो एग्जाम में अगर तुम दो तीन दिन या फिर लास्ट का मान लो दो हफ्ता से कोई प्रैक्टिस नहीं किया, तो फिर तुम एग्जाम में वो फ्लो से नहीं बना पाएगा उस चीज को। तो फ्लो में आना बहुत जरूरी है, उसके लिए पेपर्स प्रैक्टिस करो रिसेंट लेवल का। एंड ये वाला एक टॉपिक है जो मेरे को लगता है, उसके बाद में तुम्हारा जॉइंट डिस्ट्रीब्यूशन है, जॉइंट है एंड इसके साथ में कंडीशनल जुड़ जाता है।
जॉइंट के साथ में एक तुम्हारा कंडीशनल वाला टॉपिक जुड़ जाता है, तो this is again थोड़ा इंपॉर्टेंट मेरे को लगता है। बाकी देखो जो इंपॉर्टेंट है वो है, बट एक जो मेरे को लगता है जहाँ से गेम चेंजर बन सकता है, जिसका हम लोग को सब कुछ एकदम अच्छे से करके जाना चाहिए, वो ये है, ठीक है ना। Bayesian is important, everything is important and professional exam में कोई भी चीज को गेम नहीं करना चाहिए, बट these two things जो मेरे को लगता है इससे काफी अच्छे अच्छे क्वेश्चंस बन के आ सकते हैं। मतलब एक तीस नंबर का क्वेश्चन अगर बनेगा तो मेरे को लगता है इस एरिया से बन सकता है, ठीक है, ये चीज है। आओ दो हज़ार चौबीस का पेपर निकालो, ठीक है, एक बार बस खाली हम लोग इसको पहले ग्लांस करते हैं पेपर को दो हज़ार चौबीस वाले को। अब जैसे देखो सबसे पहले हम लोग को आ, इसमें अनकंडीशनल वेरिएंस निकालने बोला है, फिर उसके बाद में कितना टोटल में क्वेश्चन कितना है इसमें, नौ क्वेश्चन है टोटल में। अच्छा मिक्स है पेपर, काफी काफी अच्छे तरीके से उन्होंने आ, सारे टाइप के इसमें दिए हैं, ठीक है। आओ फिर हम लोग चालू करते हैं, क्वेश्चन नंबर वन से हम लोग चालू करेंगे, ठीक है। आओ, the following table shows possible realizations x of a random variable x, the probabilities for these realizations and the conditional expectations and variances of a random variable y conditionally on x. Realization अपने को दे दिया है टेन ट्वेंटी फोर्टी, प्रोबेबिलिटीज दे दिए, expectation of y given x दे दिया and variance of y given x दे दिया है। So expectation of y given x and variance of y given x, ठीक है। Identify which one of the following options gives the correct values of the unconditional expectations of x and y. Unconditional expectation बोल रहा है, सो अनकंडीशनल मीन और अनकंडीशनल वेरिएंस टेबल बुक का पेज नंबर सिक्सटीन पे दिया हुआ है। Expectation of expectation of y given x is what? Expectation of y, and expectation of expectation of x given y is expectation of x, ठीक है ना। फिर हम लोग को बोलता है अनकंडीशनल वेरिएंस भी निकालो y का, तो ये वाला हम लोग कर सकते हैं क्या? हम लोग को बोल रहा है कि अनकंडीशनल एक्सपेक्टेशन निकालना है x का और y का, ठीक है। तो अनकंडीशनल एक्सपेक्टेशन कैसे निकालेंगे बताओ? और फिर हम लोग को अनकंडीशनल वेरिएंस भी निकालने बोल रहा है, बोलो। देखो एक्सपेक्टेशन ऑफ x जो हम लोग का है, एक्सपेक्टेशन ऑफ x जो हम लोग का है, ये हम लोग कैसे निकालेंगे? एक्सपेक्टेशन ऑफ x जो हम लोग का वो हम लोग सिंपली निकाल सकते हैं, ten into zero point four plus twenty into zero point four plus forty into zero point two.
अच्छा तो ये ट्वेंटी आ रहा है। उसके बाद में एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई, तो अपने को क्या दिया हुआ है क्वेश्चन में? अपने को क्वेश्चन में जो दिया हुआ है, अपने को क्वेश्चन में दिया हुआ है expectation of y given x. अब अपने को इसका एक्सपेक्टेशन निकालना है। So expectation of y given x अपने को दिया हुआ है two, so two into zero point four plus eight into zero point four plus ten into zero point two, ठीक है ना, समझा? और अगर अपने को अनकंडीशनल वेरिएंस निकालना है तो कैसे निकालेंगे? Variance of expectation and expectation of variance, ठीक है। तो अनकंडीशनल वेरिएंस ऑफ वाई ये कैसे निकलेगा? So variance of expectation, variance of expectation and expectation of variance, बोलो। तो सबसे पहले ये दोनों तो हो गया, ठीक है। So this is what expectation of variance of y given x and variance of expectation of y given x, ठीक है, क्लियर है एला? बोलो। तो इसके बाद में हम लोग क्या कर सकते हैं? सबसे पहले निकालो expectation of variance of y given x. So variance of y given x अपने को दिया हुआ है, सो वन इंटू zero point four, उसका एक्सपेक्टेशन निकाल रहे हैं, two into zero point four plus three into zero point two. फिर अपने को निकालना है variance of expectation of y given x. तो ये जो है ना, ये वाला जो पार्ट है, इस वाले पार्ट को आप x की तरह ट्रीट करो, मतलब तब आपको बेटर समझ में आएगा कि आपको नॉर्मल चीज का वेरिएंस निकालना है, which is expectation of x square minus expectation of x का होल स्क्वायर, ठीक है। So this is going to be minus four का square into zero point four plus two square into zero point four plus four square into zero point two ठीक है, अब निकाल लो। ये कैसे आया, माइनस फोर कैसे आया? मीन को मैंने माइनस करके एक बार में निकाल दिया है। अपना जो आया था ना, लाइक इसमें क्वेश्चन में जो अपने को दिया हुआ है, अपने को क्या निकालना था, वेरिएंस ऑफ एक्सपेक्टेशन निकालना था ना, तो वो टू है, पहला वाला टू है, फिर एट है और फिर टेन है। तो टू से मैंने मीन को माइनस किया है, टू से मैंने मीन को माइनस किया है, तो मीन अपना क्या है, मीन जो अपने निकाले थे, टू से अगर अपने मीन को माइनस करेंगे, आ, मीन अपने निकाले थे एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई का, expectation of y is what, six, तो two minus six is what, minus four, फिर उसके बाद में क्या है, एट माइनस सिक्स, एंड फिर उसके बाद में क्या है, टेन माइनस सिक्स। ठीक है, ये तो कर ही सकते हैं। मीन को वेरिएंस का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स माइनस म्यू का स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन, डिविएशन जो निकालते हैं मीन से, मीन से डिविएशन का स्क्वायर का एक्सपेक्टेशन, डिविएशन स्क्वायर का मीन, डिविएशन का स्क्वायर का मीन। तो पहले मैंने एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई से कितनी दूरी पर है ये निकाला है, ठीक है, एक्सपेक्टेशन ऑफ वाई से कितनी दूरी पर है ये निकाला है, और फिर उसके बाद मैंने उसे सॉल्व किया है। ठीक है, चलो पहले इसको कर लो, दो मिनट का टाइम दे रहा है, पहले इसको सॉल्व करो। इसको सॉल्व करने के बाद में क्वेश्चन नंबर टू में मूव करेगा। चलो चलो। दूसरा क्वेश्चन में आओ। The preparation time in minutes for coffees of a for coffees in a popular coffee shop has the following density. तो अपने को डेंसिटी क्या दिया है देखो, F Y is equal to eight by M to the power four Y E to the power minus four Y by M. ठीक है, show that this density can be written in the form of the exponential family, also determining B theta, A phi and C Y phi. Two models A and B are proposed for the parameter M, the mean preparation time for different types of coffee. अपने को मॉडल दे दिया है, एक में दिया है यू आई और एक में दिया है U and U plus V, where I two, where I is 1, 2, 3, 4 correspond to different types of coffee. Comment on the mean preparation times for different types of coffee proposed by the two models. कैसे करेंगे बताओ? पहला वाला पार्ट बताओ, कैसे एक्सप्रेस कर सकते हैं इसको? एक्सपोनेंशियल में कैसे एक्सप्रेस करेंगे तुम बताओ। लॉग लेने से खाली थोड़ी होगा, ई के पावर में लॉग लेना होगा। हाँ, तो एक्सपोनेंशियल क्या लिखेंगे बोलो? एक्सपोनेंशियल सबसे पहले लिखेंगे L N eight minus L N M to the power four, फिर plus L N Y minus four Y by M. Good. अब इसको रीअरेंज करना पड़ेगा। So this is what exponential क्या आएगा बताओ? माइनस वाई बाय एम, ठीक है, minus L N M whole divided by one by four होगा बेटा, ठीक है, plus L N eight plus L N Y, ठीक है। अब इसके बाद में सारा को एक्सप्रेस करो। क्लियर है ला? थोड़ा स्लो एंड स्टेडी करेगा तब क्लियर हो जाएगा, उसमें कोई भी दिक्कत नहीं होगा।
Do we need to show our workings for MCQs in the answer script? MCQ के लिए वर्किंग दिखाने का कोई दरकार नहीं है। ठीक है, सबको समझ में आ रहा है? तो इसके बाद में कैसे करेंगे? थीटा अपना जो है वो क्या है? Minus one by m. B theta अपना क्या हो जाएगा? L N m, which is what? L N minus one by theta. बोलो। हाँ ठीक है। माइनस क्या बोला? माइनस, माइनस भी तो है सामने, माइनस थीटा के पावर में तो नहीं है, तो theta to the power minus one है ना, पूरा के पावर में माइनस वन होने से माइनस वन सामने आता है। पूरा के पावर में क्या है, वही तो मैं बोल रहा हूं। ये है minus theta to the power minus one, तो minus theta to the power minus one same होगा क्या? वन बाय, हाँ माइनस, ठीक है ठीक है। तो फाई अपना क्या है? वन, एंड ए फाई अपना क्या हो जाएगा? ए फाई अपना होगा one by four, and C Y phi जो है ये अपना होगा L N eight plus L N Y. ठीक है, फिर इसके बाद क्या बोल रहा है अपने को, two models A and B are proposed for the parameter M, the mean preparation time for different types of coffee. Model A क्या है, one by M is U I, I क्या है one two three four, and model B क्या है, one by M is U and U plus V. माने एक, माने वन अगर है तो अलग है विच इज यू, एंड अगर टू है तो U plus V. Comment on the mean preparation times for different types of coffee proposed by the two models. तो मॉडल ए के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं, मॉडल ए में क्या है, यू आई है ना, तो सबके लिए डिफरेंट है, बट मॉडल बी में क्या है, पहला के लिए अलग है एंड बाकी तीन के लिए अलग है, ठीक है। All four mean preparation times are different and model B में है the mean preparation times for types two three and four are same and for type one could potentially be different. Model A को क्यों, सबका अलग है, हाँ ठीक है, सबका अलग है, सही बोल रहा है, ठीक है। दो नंबर के लिए कितना कंपेयर करेगा, यही तो कंपैरिजन करना है कि मतलब एक में क्या हो रहा है, सबके लिए अलग है, और एक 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 लाइन लिखेगा तो दो नंबर आएगा ना भाई। उसमें तुम अगर मान ले पूरा सारा करने लग जाएगा तो वो थोड़ी उतना थोड़ी करना है अपने को, जो बोलेगा वही करना है ना। कमेंट बेस्ड क्वेश्चन है ये, बोला है ना, कमेंट बोला है, सॉल्व या फिर कुछ एंड शो ऐसा तो कुछ नहीं बोला है, ठीक है। आओ नेक्स्ट में आओ सर, फाइव वन बाई फोर नहीं, हाँ लिख सकते, कोई दिक्कत नहीं है, फाइव वन बाई फोर भी लिख सकते, क्या दिक्कत है। तो question number three, X and Y are discrete random variables with joint distribution given in the table below. Y तुम्हारा दिया हुआ है माइनस थ्री से जीरो तक एंड एक्स दिया हुआ है वन और two. Identify which one of the following options gives the correct value of the conditional expectation. Correct value of the conditional expectation. So expectation of y given x is equal to 2. ठीक है, तो इसके लिए अपने को क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले कंडीशनल पीडीएफ बनाना पड़ेगा, राइट। तो जॉइंट बाय मार्जिनल, तो ये क्या हो जाएगा बताओ, एफ बोलो क्या करके बोलो, अपने को expectation of y given x is equal to two के लिए करना है, ठीक है? तो कैसे करेंगे बताओ? Y अपने को वेरी करना पड़ेगा, तो f two comma minus three by f क्या होगा बताओ? एफ एक्स टू, एक्स लिखना जरूरी है, फिर f two comma minus two, excellent. यहां पर क्या आएगा? एफ एक्स टू, फिर क्या आएगा? F two comma minus one F x two, फिर f two comma zero F x two. यही चार वैल्यूज है। और फिर अपने को एक्सपेक्टेशन वाई का निकालना है, तो अपने इसको किससे मल्टीप्लाई करेंगे? माइनस थ्री, इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे किससे? माइनस टू से, और इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे किससे? माइनस वन से, और इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे किससे? जीरो से। क्लियर है? बोलो, इसको सॉल्व करो। X का टू का क्या होगा? एफ एक्स टू क्या है बताओ? एफ एक्स टू अपना आएगा one by five plus one by ten plus zero plus one by five. Clear है? क्लियर है ला? एक्स के लिए भी मैं एक दिखा देता हूं, बाकी फिर तुम लोग कर लेना। अब जैसे अगर एक्स का बात करेंगे तो एक्सपेक्टेशन ऑफ, सपोज करो x given y is equal to अपने को निकालना है माइनस थ्री, फॉर एग्जाम्पल बता रहा हूं, ठीक है। तो इसमें अपने करेंगे f क्या होगा बताओ? One comma minus three by F Y, very good. फिर f two comma minus three by, ठीक है, और फिर इसको मल्टीप्लाई किससे करेंगे? वन से, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे टू से। ऐसे करके अपने को ये तो अपने निकाले माइनस थ्री के लिए, कितना बार निकलेगा पता है? चार बार। ये अपने निकाले हैं माइनस थ्री के लिए, फिर यही सेम चीज निकलेगा माइनस टू, फिर निकलेगा माइनस वन और फिर जीरो के लिए निकलेगा, तो चार बार निकलेगा।
समझा? चार एक्सपेक्टेशन निकल रहा है और चारों का प्रोबेबिलिटी, तो y का मार्जिनल का पीडीएफ एक बार बना लो यहाँ पर। Y का मार्जिनल का पीडीएफ में क्या आएगा? Minus three, minus two, minus one और फिर जीरो ना। तो x में सम करो, वर्टिकल सम करो, two by five, one by five कितना होता है बताओ? Three by five, zero and one by ten कितना होता है? One by ten and zero and zero and one by five, ये बन गया। अब समझो चार अपना एक्सपेक्टेशन निकलेगा, एक्सपेक्टेशन का एक्सपेक्टेशन निकालेंगे तब अनकंडीशनल निकलेगा। तो ये जो अपना निकल रहा है ना, ये पूरा जो निकल रहा है, माने यहाँ से लेके यहाँ तक जो भी किए हैं, इस पूरा चीज को अपने को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा इससे, समझा? फिर ऐसा ही जब अपने एक और बार निकालेंगे इसके लिए, इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे इससे, फिर इसके लिए जब निकालेंगे इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे इससे, और फिर जब इसके लिए निकालेंगे तो इसको अपने मल्टीप्लाई करेंगे इससे। पहले चार कंडीशनल एक्सपेक्टेशन निकलेगा, पहले चार बार कंडीशनल एक्सपेक्टेशन निकलेगा, चार बार कंडीशनल एक्सपेक्टेशन निकाल के सारा प्रोबेबिलिटी से मल्टीप्लाई करेंगे। Expectation of expectation of x given y निकाल रहे हैं, ठीक है। चलो उसको सॉल्व करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम के लिए, आएगा आपके एग्जाम में। चलो उसको बना लो अभी बैठ के। देखा पेपर में इस तरीके से 80 नंबर उठाया जाता है। पहले देखेगा जो जो इजी है पहले वो सब फटाफट फटाफट बना लेगा, देखेगा 50-60 नंबर तो यहीं आ गया। थोड़ा ये सब प्रैक्टिस नहीं करेगा बार बार तो कैसे होगा बता, प्रैक्टिस तो करना पड़ेगा ना। कितना सिंपल चीज है बता, F one comma minus three देखो दिख रहा है कितना है, एफ वाई माइनस थ्री देख निकाल दिया, सारा का मार्जिनल भी निकाल दिया। इससे इजी और क्या होगा बता ना मेरे को, बोल। अभी मेरे साथ साथ कर लो, अभी मेरे साथ साथ कर लो पूरा पेपर, घर जाने का कोई सीन नहीं है, अभी मेरे साथ साथ करो पूरा।
डायरेक्ट आंसर लिखेंगे बेटा, लेकिन आप प्रैक्टिस में पूरा बढ़िया से ही प्रैक्टिस करोगे ना, आप डायरेक्ट क्यों करोगे? अभी तो हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं ना। सबको समझ में आ रहा है? हो गया सॉल्व? हाँ, क्वेश्चन नंबर फोर में आओ।
Consider random variables x, y and z, each which, each of which has variance. तुम लोग को मेरा पास्ट पेपर्स का मिला है क्या सारा? मेरा पास्ट पेपर पूरा सॉल्व कराया हुआ है, वो उसमें कहाँ तक कराया हुआ है? सितंबर 23 तक कराया हुआ है क्या? हम दे देगा सारा प्लेलिस्ट है, मतलब सारा पेपर हम भेज देगा अभी। Consider random variables x, y and z, each of which has a variance equal to 1. ठीक है, covariance x y is how much? 0.9. को भाई वही तो मैं लास्ट में समझाया, ये वाला, ये रहे जो एरो बना बना के जो बताया, ये तो ऐसे चार बार निकलेगा, चार अलग अलग चीज के लिए। फिर उसके बाद जो भी सब निकल रहा है, जैसे माइनस थ्री वाले को इससे मल्टीप्लाई करेंगे, इसको इससे करेंगे, इसको इससे करेंगे और इसको इससे करेंगे, यही तो मैं बताया। चार एक्सपेक्टेशन निकल रहा है और फिर उसका एक्सपेक्टेशन निकालना है। ठीक है, बोलता है random variables x y and z each of which has variance equal to 1। तो मतलब variance of x is variance of y is variance of z which is 1. Suppose that covariance xy is 0.9 and covariance yz, covariance yz is 0.8. और हम लोग को a दे दिया है, a हम लोग को दिया है x minus 0.9 y and b हम लोग को दे दिया है z minus 0.8 y. Calculate variance of a. ठीक है, so variance of x minus 0.9 y. So ये क्या है पता है? Variance of a minus b. So this is covariance x minus 0.9 y comma x minus 0.9 y. समझ गया ना? अब इसको सॉल्व कर लो और क्या, या फिर ऐसे भी कर सकता था, this is variance of x minus 0.9 square variance of y, ये प्लस होगा और ये minus two covariance x comma, हम्म, यही ना, समझा? 0.9 बाहर आ जाएगा। कोवेरियंस से भी यही आ रहा है, देख एक्स एक्स का covariance is variance of x, इन दोनों में क्या आएगा माइनस 0.9, फिर इन दोनों में भी माइनस, तो इसलिए minus two covariance x comma 0.9, तो 0.9 बाहर आएगा तो minus two into 0.9 covariance x y, and फिर this into this is 0.9 square variance of y. Clear है? सिमिलरली बी के लिए निकालो, करो इसको सॉल्व। नहीं, कोवेरियंस से आएगा तो स्क्वायर नहीं होगा, वेरिएंस से आता है तो स्क्वायर होता है। Covariance A x comma B Y is A x covariance X Y. हाँ हाँ, ए बी, सॉरी सॉरी, ठीक है। तो ये फाइनल क्या आएगा? वेरिएंस ऑफ क्या बताओ? Variance of x plus 0.9 square variance of y minus 2 into 0.9 covariance of X Y. ये हम लोग का है variance of A. Similarly variance of B हम लोग का क्या हो जाएगा? Variance of Z plus 0.8 square variance of Y minus 2 into 0.8 covariance of Y Z. फिर हम लोग को निकालने बोल रहा है covariance A comma B. So this is covariance x minus 0.9y comma z minus 0.8 y.
So this is what covariance xz minus 0.9 covariance yz minus 0.8 covariance xy plus 0.9 into 0.8 covariance yy। हाँ मतलब वही वेरिएंस ऑफ वाई। फिर इसके बाद एक शो that करने बोला है, एक हिंट दे दिया है, correlation A B is greater than equal to minus one. समझा? बोल भाई, कहाँ दिक्कत हो रहा है बोल। कॉन्वोल्यूशंस का वीडियो देख लिया है भाई? वीडियो सारा कर लेना और रात वाला क्लास प्लीज करो। अभी भी एग्जाम में बाकी है बीस पच्चीस दिन पूरा प्रॉपर बाकी है, वो पूरा बढ़िया से करा देगा पच्चीस दिन में। डेली बैठ जाओ और दो घंटा एक घंटा जो भी क्लास हो रहा है डेली करो।
सर बैच टू बैच वन का तो अभी भी अलग अलग हो रहा है।
नहीं नहीं, अब एक हो गया, अब संडे को खाली बैच वन का एक डाउट क्लास होता है यार का, अब तो मोटा मोटी एक ही हो गया, अब उसमें करो बढ़िया से करो। ये जो सैटरडे को जो सेशन करवाए थे ना, उसमें देखो पूरा Excel में बनाया है कैसे कैसे क्या कंप्लीट कराएगा पूरा।
Variance of Y. इसके बाद में देखो हम लोग को एक हिंट दिया है। पहले तो हम लोग को ये शो करने बोल रहा है that covariance X Z is greater than equal to 0.458। हम लोग को बोल रहा है use the fact that correlation A comma B is greater than equal to minus one, ये अपने को बोल रहा है, where correlation AB is the correlation coefficient between A and B। ठीक है, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं that correlation A comma B is what? Covariance A comma B whole divided by क्या होगा बताओ? Square root, sorry, covariance AB by root under variance of A into variance of B। ठीक है ना? तो इसका मतलब क्या है दैट अब अगर ये माइनस वन है, like if this is greater than equal to minus one, तो हम लोग क्या बोल सकते हैं? कोरिलेशन के जगह में इसको लिख सकते हैं। तो मतलब covariance A comma B is greater than equal to minus of root under variance of A variance of B. And covariance हम लोग ऊपर में निकाले हैं, covariance X Z minus zero point seven two. So covariance X Z minus zero point seven two is equal to what? Covariance AB. Now this is greater than equal to minus of root under variance of A variance of B. ठीक है, हाँ, अब वैल्यू डाल दो वेरिएंस ऑफ ए और वेरिएंस ऑफ बी का, ये हम लोग पहले ही निकाल चुके हैं। जैसे तुम्हारा वेरिएंस ऑफ ए जो है, वेरिएंस ऑफ ए है तुम्हारा 0.19 एंड वेरिएंस ऑफ बी जो है 0.36 है। ठीक है, क्लियर? बोल, इसको सॉल्व कर लो बस। अब वैल्यू डाल देने से आ जाएगा, और वो minus zero point two seven two को उधर ले जाएंगे।
सर लाइन के राइट
कौन सा?
लाइन के राइट।
हाँ, जैसे देख कोवेरिएंस तुम क्या कर रहा है, correlation A B is greater than equal to minus one है, तो मतलब ये पूरा चीज is greater than equal to minus one, तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो covariance A B is greater than equal to this thing. देखो variance of A variance of B सब पता है, तो वैल्यू डाल देगा। एंड कोवेरिएंस ए बी इसके ऊपर वाला मैं अपने निकाले हैं, which is covariance X Z minus zero point seven two. Now there is a catch, wait, ये माइनस आ रहा है ना, ये माइनस आ रहा है तो, तो इसको जब इधर लेके जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये दोनों तरफ तुम क्या करेगा, plus zero point seven two plus zero point seven two ना, तो अल्टीमेटली तुम्हारा जो आएगा that covariance X Z is greater than equal to, uh, zero point seven two minus root under zero point one nine into zero point three six, ये तुम्हारा आएगा फाइनल। समझा? हाँ, हम्म, बोलो। ये वाला हो जाएगा तो क्वेश्चन नंबर 8 बनाएगा। हम 5 मिनट का टाइम दे रहे, क्वेश्चन नंबर 8 बनाओ। क्वेश्चन नंबर 8, यस। देखो कैसे गेम करता है बता रहे हैं। 5 6 7 तीनों बेजियन से है। 5 है तुम्हारा 9 13 22, 22 और 14, 36 मार्क्स खाली एक चैप्टर से दिया है बेजियन से। तो ये ऐसे लोग ग्रुपिंग करने लग गया है अब आजकल, क्योंकि प्रोफेशनल एग्जाम है तो ग्रुपिंग कहीं से भी हो सकता है। तुम देखिएगा पूरा पेपर में तुमको या तो हाइपोथेसिस और कॉन्फिडेंस ही दिख रहा है, अब लेकिन क्या होगा, ये लोग को समझ में आ गया कि हाइपोथेसिस और कॉन्फिडेंस में नया टाइप का कुछ चीज बन नहीं सकता है, तो ये लोग क्या कर रहा है, टारगेट कर रहा है नया चैप्टर, या तो बेसियन से, अब जैसे थर्टी सिक्स मार्क्स दे दिया ना, अब जिसका बेसियन कमजोर होगा वो फेल हो जाएगा पेपर में, तो बाकी सब कितना अच्छे से पढ़ा उससे फर्क नहीं पड़ता है, बेसियन कितना। तो ये अब देखिए, एक तो ये लक का बात हो गया, और दूसरा चीज ये है कि लक के अलावा भी मतलब इतना तुम देखिए तुमको हर चीज अच्छे से प्रैक्टिस करके जाना पड़ेगा, सिलेबस बहुत छोटा है एक्चुअली। तो ये लोग क्या करेगा, एक, एक पर्टिकुलर टॉपिक उससे बहुत ज्यादा क्वेश्चन देगा। क्वेश्चन नंबर एट बनाओ।
स्ट्रॉन्ग
इसका क्या है?
नेगेटिव है ना माइनस में आंसर है और स्ट्रॉन्ग लेके वो क्योंकि बहुत बड़ा वैल्यू माइनस वन से पॉजिटिव दिमाग लगाया हो जाता है।
इसका है।
नेगेटिव है ना माइनस में आंसर है और स्ट्रॉन्ग लेके वो क्योंकि बहुत बड़ा वैल्यू माइनस वन से पॉजिटिव पॉजिटिव दिमाग लगाया हो जाता है।
इसका क्या है?
S
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
W
कैसे कर लेगा?
X.
मैं
X.
वो दिखाना।
S. S.
हाँ।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
W
हाँ।
X.
कैसे कर लेगा?
S.
मैं वो दिखाना।
S.
हाँ।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S. S.
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
W.
हाँ।
S.
हाँ।
S.
कैसे कर लेगा?
S.
मैं वो दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
W.
हाँ।
S.
कैसे कर लेगा?
S.
मैं वो दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
W.
हाँ।
S.
कैसे कर लेगा?
S.
मैं वो दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
W.
हाँ।
S.
कैसे कर लेगा?
S.
मैं वो दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा बोला ना वो कैसे करता?
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा।
S.
बोला ना वो कैसे करता?
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा।
S.
बोला ना वो।
S.
कैसे करता?
S.
मैं वो।
S.
दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार दिखा।
S.
बोला ना।
S.
वो कैसे करता?
S.
मैं वो।
S.
दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार।
S.
दिखा। बोला ना।
S.
वो।
S.
कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार।
S.
दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार।
S.
दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना। हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार। दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना।
S.
हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार। दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना। हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार। दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना। हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार। दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता?
S.
मैं। वो। दिखाना। हाँ।
S.
Z क्या होगा?
S.
एक बार। दिखा। बोला। ना।
S.
वो। कैसे करता? मैं। वो। दिखाना। हाँ।
S.
Z क्या होगा? एक बार। दिखा। बोला। ना। वो। कैसे करता? मैं। वो। दिखाना। हाँ।
S.
Z क्या होगा? एक। बार। दिखा। बोला। ना। वो। कैसे करता? मैं। वो। दिखाना। हाँ।
चलो क्वेश्चन नंबर 8 देखो। In a particular year the members of a regional oil organization decide to increase the production of oil. An analyst wishes to model the effect of this increase on the market price of oil and recorded the monthly average volume produced X in liters and its price per liter Y for 8 consecutive months. The data are summarized as follows. SXX summation Y दे दिया है, समेशन ऑफ Y स्क्वायर दे दिया है, ठीक है, और हम लोग को एस एक्स वाई दे दिया है। Calculate Pearson's correlation coefficient between X and Y, ठीक है। फिर हम लोग को बोल रहा है कमेंट करने बोल रहा है, तो सबसे पहले डेटा देखते हैं क्या निकालेंगे हम लोग, एस वाई वाई निकालेंगे।
S Y Y क्या हो जाएगा? Summation of Y square minus summation of Y का स्क्वायर बाय एन। तो ये कितना आएगा? Four three zero five minus one eighty one minus one eighty one का स्क्वायर बाय एट। ठीक है, फिर आर निकालो, छोटा r, which is S X Y by root under S X X S Y Y. ठीक है, ये सॉल्व करो। ये जब तुम सॉल्व करेगा तो तुम्हारा आएगा minus zero point eight seven one. इससे क्या पता चलता है that the correlation coefficient is negative, thus as the volume of the production increases the price decreases. The correlation is quite strong क्योंकि पॉइंट एट सेवन के पास है ना, इसीलिए माने जब एक वेरिएबल बढ़ेगा तो दूसरा वेरिएबल गिरेगा। ठीक है, सॉल्व कर लो इसको पहले। फिर हम लोग को बोलता है second analyst thought that converting the volume to cubic metres as z is x by one thousand would make the computation more efficient. एक ट्रांसफॉर्मेशन लगाया है, x by one thousand is z, तो z is what? X by one thousand, तो S Z Z is what? Summation of z square minus summation of z square by eight. Eight consecutive months है ना, इसीलिए। अब समेशन ऑफ z जो है, माने ये समेशन ऑफ z square जो है, ये क्या आएगा? Summation of x square by one thousand का square minus summation of x का square by eight into one thousand का square. Now this is equal to one by one thousand का square summation of x square minus summation of x का स्क्वायर बाय एट। ठीक है, तो ये क्या आएगा? S x x by thousand square.
Calculate the new Pearson's correlation coefficient between Z and Y. ये लो कॉपी हो गया, बोलो। तो एस जेड वाई क्या हो जाएगा? Now this is summation of Z Y minus summation of Z summation of Y by N. So this is 1 by 1000 summation of xy minus summation of x summation of y by n. ठीक है, S X Y by 1000 R new S Z Y by root under S Z Z S Y Y. So this is equal to minus S X Y by 1000 by root under S X X by 1000 का square, this whole thing into S Y Y. So this is R which is minus 0.871. माने मेरा जो कोरिलेशन कोएफिशिएंट आ रहा है उसमें कोई फर्क नहीं है। समेशन एक्स वाई को नहीं लिख सकता है। समेशन ऑफ एक्स वाई का मतलब क्या होता है? एक्स इंटू वाई का सम, एंड समेशन एक्स मतलब क्या है? एक्स का सम इंटू वाई का सम, दोनों में फर्क है। समझा ये वाला? इसके बाद में अपने को बोल रहा है determine the least squares fitted regression line between Y and Z. Summation Z is 0.16 अपने को बोल दिया है। तो अपने सबसे पहले चालू करेंगे एस जेड जेड से, which is अपने को जो दिया था ना 3535237.5 बाय वन थाउज़ेंड का square S Z Y, so this is beta hat क्या है, S Z Y by S Z Z, and alpha hat जो हमारा है one eighty one by eight minus minus of six point seven one two zero point one six by eight, ठीक है। So this is twenty three point seven two six, twenty three point seven two six by minus three point five three five, this is minus six point seven one two. और ये वाला जो तुम्हारा अल्फा हैट जो है ये आएगा twenty two point seven five nine. तो वाई हैट जो है minus six point seven one two Z plus twenty two point seven five nine, ठीक है। फिर अपने को बोल रहा है 95% प्रेडिक्शन इंटरवल बनाने for the price of oil when the oil production is 1.5 metre cube based on the observed data. तो प्रेडिक्शन इंटरवल के लिए क्या निकालना पड़ेगा, सिग्मा हैट स्क्वायर। ये क्या है तुम बताओ तो, ये वाला, वेरी गुड, ये नहीं बताती तो फिर तुम्हारा अभी हो जाता आज, ठीक है। तो सिग्मा हैट स्क्वायर क्या हो जाएगा, one by six two zero nine point eight seven five minus minus of twenty three point seven two six का square by three point five three five, which is eight point four, eight point four three nine. फिर हम लोग निकालेंगे estimate of Expected price. So this is 22.759 plus minus 6.712 into 1.5. So this is 12.691. ठीक है, T value 0.0256 degrees of freedom is 2.447. ठीक है, ठीक है। इसके बाद में standard error of estimate plus 1.5 minus 0.16 by 8 का square by 3.535, this whole thing into 8.439, this whole thing to the power half is 3.837. So अपना आएगा 12.691 plus minus 2.447 into 3.837. ठीक है ना। और तुम लोग का जो फाइनल आंसर आएगा 3.302 कॉमा 22.080। आज के लिए हम लोग इतना ही करेंगे, बाकी सारा घर से बना के आओगे, ठीक है। तुम लोग जो लोग फिजिकल में आए लोग अभी बना के जाएगा पूरा पेपर, और जो लोग ऑनलाइन में वो लोग अभी बनाओगे क्लास के बाद, और फिर बैलेंस जो है वो हम लोग कल डिस्कस करेंगे सेम टाइम में। कल बेसिकली सर सम जेड वाई कैसे आया, सम जेड वाई कहाँ है?
वेदांशी माइक ऑन करो। सर एस जेड वाई में summation of Z Y is equal to what? Summation of X Y by one thousand. हाँ, summation of X Y by one thousand हो जाएगा ना। ठीक है, तुम लोग अभी बैलेंस बना लो, कल हम लोग इस पेपर को खत्म करेंगे। ठीक है, अभी पहले बना लो पूरा। Thank you all of you, कल मिलते हैं सेम टाइम।